नमस्कार दोस्तों, Digi Seva चैनल में आपका बहुत बहुत स्वागत है। जैसा कि CSC Academy अब एक नए फॉर्मेट में आ रहा है, डिफरेंट फैसिलिटीज़ और कोर्सेज़ के साथ, तो आज हम इसके एम, बेनिफिट्स और इसके रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस देखेंगे। रजिस्ट्रेशन की जो लिंक है आप वीडियो के डिस्क्रिप्शन में आपको मिल जाएगी। इस एकेडमी का मेन एम है कि ग्रामीण स्तर के उद्यमी को बढ़ावा देना, एकेडमी द्वारा गवर्नमेंट और प्राइवेट सेक्टर की विभिन्न स्किल और एजुकेशन सिस्टम को आम जन तक पहुंचाना। अभी सीएससी द्वारा ईच ब्लॉक में एक CSC Academy की स्थापना की जा रही है। बेनिफिट्स की बात किया जाए तो VLE इस एकेडमी के द्वारा नेशनल और इंटरनेशनल कॉलेज, यूनिवर्सिटी और संस्थानों के कोर्स उपलब्ध करा सकेंगे और अपनी आय बढ़ा सकेंगे। गवर्नमेंट और सीएसआर प्रोग्राम के लिए जो फंड है वो भी प्राप्त कर सकेंगे। विभिन्न संस्थानों, कॉलेजों, यूनिवर्सिटी के लिए एग्ज़ाम सेंटर के रूप में भी कार्य कर सकते हैं और वीएलईज़ के लिए स्पेशल ट्रेनिंग सेंटर अरेंज कर सकते हैं। प्रोग्राम कैटेगरीज़ की बात करें तो हमें डिफरेंट कैटेगरी के प्रोग्राम्स जैसे skill career, professional career, awareness and self enhancement course और साथ ही विभिन्न टाइप के एग्ज़ाम के प्रोफेशन के कोर्स भी मिल जाएंगे। चूँकि यह ब्लॉक लेवल पर स्थापित किया जा रहा है, इसके लिए हमें स्टैंडर्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया को पूरा करना होगा। जिनके पास सीएससी सेंटर नहीं है वो भी इसे आवेदन कर सकते हैं, मगर पहले उन्हें सीएससी सेंटर के लिए आवेदन करना होगा। इसकी रजिस्ट्रेशन फ़ीस पाँच हज़ार रुपये विथ जीएसटी है, जिसमें जीएसटी भी इंक्लूड है। यहाँ से आप एफिडेविट भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसे हमें अपलोड करना होगा ड्यूरिंग रजिस्ट्रेशन, जिसमें आप एकेडमी की मिनिमम रिक्वायरमेंट देख सकते हैं। दोस्तों, ये है रजिस्ट्रेशन स्टेप का फ्लो चार्ट, जिसमें आप रजिस्ट्रेशन से सेंटर मिलने तक एप्लीकेशन और वेरिफिकेशन प्रोसेस को देख सकते हैं। रजिस्टर्ड here में क्लिक करने पर आप एप्लीकेशन फॉर्म में पहुंच जाएंगे। वहां पे आप अपने सेंटर से संबंधित डिटेल डालकर अपनी और अपने एकेडमिक सेंटर की बाहर एवं अंदर की फ़ोटो और एफिडेविट को अपलोड कर सबमिट करना होगा और अपने वॉलेट से पेमेंट करना होगा। वेरिफिकेशन स्टेप के बाद अगर आप एकेडमी के स्टैंडर्ड एलिजिबिलिटी क्राइटेरिया पे खरा उतरते हैं तो आपको ये सेंटर मिल जाएगा, अन्यथा आपका पैसा रिफंड कर दिया जाएगा। तो दोस्तों, ये रही रजिस्ट्रेशन की प्रोसेस। अधिक जानकारी के लिए आप अपने डीएम या डीसी से संपर्क कर सकते हैं। मेरे नए वीडियो को देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। तो फिर मिलता हूँ किसी नए अपडेट के साथ, नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद।